हे फ्रेंड्स, वेलकम। कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं कि इस हफ्ते आपके रिश्ते में क्या होगा। यस, रीडिंग टाइमलेस है, टाइम की कोई लिमिट नहीं है। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं within next seven days, within next seven days आप दोनों के कनेक्शन में क्या होगा, क्या चेंजेस आएंगे, क्या आप महसूस करेंगे, क्या आपके पर्सन कोई एक्शन लेंगे एंड क्या आप रिसीव करेंगे और क्या आप वहाँ सेंड करेंगे। ये सारी energies हम नेक्स्ट सेवन डेज़ की चेक करेंगे। रीडिंग टाइमलेस है फ्रेंड्स, टाइम की कोई लिमिट नहीं है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी। जनरल है तो जनरल की तरह ही लीजिए, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखें, जो ना रेजोनेट करे उसे जाने दें। एंड सभी लोग married, unmarried, male, female, divorcee, separated, in contact, no contact, जिस भी सिचुएशन में हैं, जिस भी कनेक्शन में हैं, सेम जेंडर relationship में हैं, हर तरीके से इस रीडिंग को ओपनली, ओपन माइंड के साथ चेक कर सकते हैं। लेकिन आज की रीडिंग ना कलेक्टिव नहीं है। बहुत टाइम से बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे हैं, मैम पिक अ कार्ड रीडिंग बनाया करो, तो आज की रीडिंग है हमारी पिक अ कार्ड रीडिंग। इन दोनों में से आपको जोन सा भी कार्ड ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है आपको वो चूज़ करना है। ये है कार्ड नंबर वन और ये है हमारा कार्ड नंबर टू। आप नंबर्स के हिसाब से, पिक्चर्स के हिसाब से, किसी भी तरीके से जिस भी कार्ड की तरफ बहुत अट्रैक्ट हो रहे हैं उसको चूज़ कर सकते हैं। I hope आप लोगों ने कार्ड चूज़ कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो वीडियो को पोस्ट करें एंड चूज़ करें, ठीक है। येस, personal readings अवेलेबल हैं एंड उनकी डिटेल जो है सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो आप लोग जाएं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी डिटेल चेक करें। अगर आपको लगे कि आपको पूरे ग्रुप की डिस्कशन नहीं सुननी, सिर्फ अपनी बात करनी है, तो आप पर्सनल रीडिंग्स भी बुक करा सकते हैं। So welcome pile number one, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा कार्ड चूज़ किया है। हम लोग चेक कर रहे हैं विद इन नेक्स्ट सेवन डेज जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं आप लोगों के कनेक्शन में क्या होगा। जल्दी से फ्रेंड्स पॉजिटिव energies को एक्सचेंज करें और इस वीडियो को लाइक करें, ठीक है। अपने पर्सन को विजुअलाइज करें, उनका नाम लें। ओम नमः शिवाय। प्लीज़ प्रभु बताइए जिन्होंने पाइल नंबर वन चूज़ किया है विद इन नेक्स्ट सेवन डेज उनके कनेक्शन में क्या होने वाला है। ओम नमः शिवाय। तो फर्स्ट कार्ड है द हर्मिट, सेकेंड कार्ड है the world and bottom of the deck है two of wands. Amazing, amazing, amazing. Friends, मैं यहाँ पे स्ट्रांगली चेक कर रही हूँ कि आप या आपके पर्सन इस टाइम हर्मिट जोन पर हैं, खुद की लाइफ पर फोकस कर रहे हैं, दूसरे की तरफ अटेंशन नहीं दे रहे हैं। लेकिन ये एनर्जी मुझे आपके पर्सन की ज़्यादा फील हो रही है। इस पूरी एनर्जी में मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने उनसे एक डिस्टेंस मेंटेन कर लिया है, आप उनसे बात नहीं कर रहे हैं या आप उनसे नाराज़ हैं, जिसकी वजह से ना आपके पर्सन की एक अवेकनिंग और एक अवेयरनेस वाली जर्नी शुरू हो गई है। उन्हें समझ में आ रहा है कि उन्हें आपके बिना कितना गंदा लग रहा है, उन्हें समझ में आ रही है आपकी वैल्यू, उन्हें समझ में आ रहा है आपकी इम्पोर्टेंस। एंड ऐसी एनर्जी आ रही है कि वो बाय हार्ट आपको मिस कर रहे हैं, आपकी याद उन्हें सता रही है और एक को डिपेंडेंसी उनके अंदर जनरेट हो रही है फॉर यू। ऐसी भी वाइब्रेशंस आ रही है कि इस पूरे हफ्ते की अगर मैं बात करूं कि आपके पर्सन ना शुरू के कुछ दिन अराउंड टू टू थ्री डेज थोड़ा सा हो सकता है अपनी ही लाइफ में बिजी रहें, ऑक्यूपाई रहें, आपकी तरफ अटेंशन ना दें, बट इट डजेंट मीन कि वो आपको मिस नहीं कर रहे, वो आपकी फ़िक्र नहीं कर रहे, वो आपको याद नहीं कर रहे। वो कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, आपसे मिलने के लिए, आपसे बात करने के लिए तड़प रहे हैं। तो शुरू के हफ्ते में दो तीन दिन में ऐसा हो सकता है कि आप लोगों की बात थोड़ी कम हो, आपके पर्सन खुद की लाइफ पे फोकस करें, या फिर कुछ लोगों के लिए ये भी पॉसिबल है कि आप खुद की लाइफ पे फोकस करें और अपने पर्सन को उतनी प्रायोरिटी ना दें जो आप, जितनी आप अभी तक दे रहे हैं। और ऐसी भी एनर्जी है आप में से कुछ लोगों को लग ही रहा होगा कि हम बहुत ज़्यादा अटेंशन इस पर्सन को दे रहे हैं, आप थोड़ा सा फोकस खुद की लाइफ पे कर लेते हैं। तो नेक्स्ट टू से थ्री डेज़ तक हो सकता है आप या आपके पर्सन ना खुद की लाइफ पर ही फोकस करें। लेकिन मिड ऑफ द वीक की अगर बात करें तो मिड ऑफ द वीक ये होगा कि आप इस अकेलेपन से बोर हो जाएंगे। अगर आपके पर्सन इस एनर्जी में हैं तो वो इस अकेलेपन से बोर हो जाएंगे, ठीक है। एक दूसरे के कांटेक्ट में आना चाहेंगे, एक दूसरे से बात करना चाहेंगे। एंड इस हफ्ते के एंड तक, इस हफ्ते के एंड तक इतनी ब्यूटीफुल एनर्जी है कि मैं क्या ही बोलूँ कि आपके पर्सन ना आपको मिल सकते हैं, आपसे खुल के बात कर सकते हैं, आपकी तरफ उनका काफ़ी अट्रैक्शन आता हुआ दिखाई देता है और साथ ही में आपको डेट करते हुए भी वो दिखाई दे रहे हैं। डेटिंग की एनर्जी आ रही है, यस, डेटिंग की। कन्फेस कर सकते हैं कि वो आपको बहुत पसंद करते हैं, आपको कहीं बाहर डिनर पे ले जा सकते हैं, आपके साथ कहीं ट्रैवल कर सकते हैं, वैसी यहाँ पर जर्नी है। ओवरऑल वीक की बात करें तो मैं ये यहाँ पे ये देख पा रही हूँ कि आप लोगों का जो रिश्ता है ना वो बहुत गहरा होता हुआ दिखाई देता है, और वन वे से नहीं, दोनों वे से। या तो किसी तरह का कोई कन्फेशन रिसीव होने वाला है दोनों साइड से, दोनों साइड से, या फिर कोई कमिटमेंट, या फिर शादी का बॉन्ड, या फिर डेटिंग का बॉन्ड। मतलब इस हफ्ते के लिए ना बहुत ही प्यारी सी एनर्जी है कि आप दोनों मिलकर इस रिश्ते में एफर्ट लगाने वाले हो, आप दोनों इस रिश्ते में काफ़ी इंजॉय और हैप्पी रहने वाले हो। आप दोनों को ही बाय हार्ट लगने लगा है कि yes you guys are made for each other. देखो हाथों में हाथ हैं और ये टाई अप वाला बॉन्ड है और ये हार्ट भी कितना you know fly कर रहा है, कितना हैप्पी है। तो हो सकता है आप इस हफ्ते आप में से बहुत सारे लोगों को लगे कि जैसे आप हवा में उड़ रहे हो, इतनी लाइट एनर्जी है, इतना इंजॉयमेंट है, इतनी हैप्पी हैप्पीनेस है, आप एक दूसरे की कंपनी को, एक दूसरे के टच को, एक दूसरे की प्रेजेंस को बहुत एंजॉय कर रहे हो। ठीक है फ्रेंड्स, कुछ लोगों के लिए इस हफ्ते रिकन्सिलेशन होगा, वैसी एनर्जी भी आ रही है अगर आप लोग सेपरेशन में हैं तो। एंड वहीं बहुत सारे लोगों के लिए मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है कि आप इस हफ्ते ना अपने पर्सन की कंपनी को, उनकी प्रेजेंस को, उनके साथ बिताए हुए टाइम को बहुत एंजॉय करोगे। और आप में से कुछ लोग हो सकता है जो काफ़ी दूर हैं, लॉन्ग डिस्टेंस पे हैं अपने पर्सन से, या फिर you know no contact या लेस कॉन्टैक्ट में हैं, तो आप ना इस हफ्ते अपने पर्सन के साथ बिताए हुए उस टाइम को बहुत याद करो जो कि बहुत आप लोगों का अच्छा गया था, और उसको फील करके ना आपका रिश्ता गहरा ही होगा। ऐसा नहीं है कि आप हर्ट हो गए, लेकिन हाँ हफ्ते के शुरू के दो तीन दिन ऐसे ज़रूर दिखाई देते हैं जिसमें हो सकता है आप एलोन फील करो या आपके पर्सन एलोन फील करें या एक दूसरे को बहुत ज़्यादा मिस करो, वैसी energies ज़रूर हैं। Two eleven twenty nine twenty three twelve twenty one thirty nine eighteen twenty seven seven sixteen twenty five, ये नंबर, ये डेट्स आप में से बहुत सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट और प्रोमिनेंट हो सकती हैं। Aries, Leo, Sag, Gemini, Libra, Aquarius, Virgo, Taurus energy यहाँ पर काफ़ी प्रोमिनेंट है। हो सकता है इस एनर्जी से आप डील कर रहे हो या आपके पर्सन। कुछ लोगों के लिए पाइसेस एंड स्कॉर्पियो की एनर्जी भी काफ़ी प्रोमिनेंट दिखाई देती है। तो अब हम थोड़ा सा क्लैरिफाई कर लेते हैं, थोड़ी डीपली चेक करते हैं कि इस हफ्ते आप लोगों के कनेक्शन में क्या होगा। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं ये मूव का कार्ड क्यों आ रहा है, किस तरह का मूव है, किस तरह का एक्शन आ रहा है इस हफ्ते मेरे व्यूअर्स के लिए। वाओ, सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है। अब इससे बेटर कोई एक्शन हो ही नहीं सकता। बहुत सारे लोग रिकनसाइल करने वाले हैं, अपने पार्टनर्स के साथ हैप्पी टाइम स्पेंड करने वाले हैं और आपके पर्सन आपको एकदम कोई सरप्राइज़ देने वाले हैं जिसकी वजह से आप दोनों का कनेक्शन ना बहुत गहरा होने वाला है, काफ़ी स्पार्क आने वाला है इस हफ्ते आप दोनों के कनेक्शन में। हर्मिट क्यों है? क्वीन ऑफ सोर्ड्स, कोई तो है आप दोनों में से जो किसी से बहुत नाराज़ है, किसी से बहुत नाराज़ है। एक, एक इंसान है जो बहुत गुस्से में है और वहीं दूसरा इंसान है जो बहुत ही you know उदास है। वैसी वाइब्रेशन है शुरू के तीन दिनों में। द वर्ल्ड क्यों है? प्लीज़ यूनिवर्स बताएं। Ten of pentacles, hundred and ten percent आप में से बहुत सारे लोग ना फैमिली प्लान करने वाले हैं, शादी प्लान करने वाले हैं, रीयूनियन करने वाले हैं, रिकन्सिलेशन करने वाले हैं। या फिर हो सकता है आपके पर्सन अपनी फैमिली से या आपकी फैमिली से एकदम बात करें और आप सरप्राइज हो जाएं कि यार ये कैसे हो गया, so sweet. And two of wands की एनर्जी है जस्टिस। फाइनली इस कनेक्शन में आपको जस्टिस मिलता हुआ दिखाई देता है इस कनेक्शन में।
इस हफ्ते में। और इस हफ्ते में ना बैलेंस आता हुआ दिखाई देता है। आपके पर्सन की आंखों में आप प्यार महसूस करोगे, अपने लिए अट्रैक्शन महसूस करोगे, अपने लिए स्पार्क महसूस करोगे। और इस रिश्ते में ना एक अलग सा सरप्राइज जोन आ रहा है, एक अलग सा स्पार्क आ रहा है, जिसके बाद ना आप दोनों ही इस कनेक्शन में बहुत ही अबंडेंट फील करोगे और इस कनेक्शन को बहुत ही इंजॉय करोगे। फ्रेंड्स, जो जो इस एनर्जी को क्लेम करना चाहते हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स में क्लेम करें। जो लोगों को लगता है कि ये डेफिनेटली आप इस एनर्जी में हैं और ये सब इस हफ्ते आपके कनेक्शन में हो जाएगा। गाइडेंस आप लोगों के लिए बस ये है कि सोचते मत रहिए, जो करना चाहते हैं कर डालिए, ठीक है। Thank you so much for watching friends. If you like don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity friends you can book your personal paid readings, जिसकी डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Bye for now, have a lovely day, take care. Hey friends, welcome pile number two, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा कार्ड चूज़ किया है, कार्ड नंबर ट्वेंटी ब्लॉसम। हो सकता है आप में से कुछ लोगों की एज ट्वेंटी हो, वैसी भी वाइब्रेशन है। अब हम चेक कर रहे हैं, जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं विद इन अ वीक आपके कनेक्शन में क्या होगा। तो आपके कनेक्शन में होने वाला है विद इन अ वीक क्या, ये हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स। जल्दी से पॉजिटिव energies को एक्सचेंज करें, इस वीडियो को जाकर लाइक करें, अपने पर्सन को विजुलाइज करें एंड डीप ब्रीथ लें और इस रीडिंग को देखना स्टार्ट करें। फर्स्ट कार्ड है जजमेंट, ओके। सेकेंड है हमारा five of swords, okay. Bottom में है हमारा सिक्स ऑफ सोर्ड्स। तो ये energies हैं फ्रेंड्स इस हफ्ते की आप लोगों की, और बॉटम में है एस ऑफ पेंटिकल्स। तो फ्रेंड्स ओवरऑल energies की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे लग रहा है कि कुछ लोगों का ना कमिटमेंट के लेकर, कमिटमेंट के इशू को लेकर इस पूरे हफ्ते झगड़ा हो, वैसी वाइब्रेशन आ रही है। I don't know ये कितने लोगों से रेजोनेट करेगा, बट ओवरऑल वाइब्रेशन मुझे ऐसी आ रही है कि आप लोगों के पर्सन ना कमिटमेंट से भाग रहे हैं, शादी के प्रपोजल से भाग रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रहे हैं, उम, आपकी फैमिली से बात नहीं करना चाहते रिश्ते को लेकर, अपनी फैमिली से बात नहीं कर रहे रिश्ते को लेकर, जिसकी वजह से हो सकता है आपके कनेक्शन में ना ऑलरेडी आप लोग इस एनर्जी में हैं कि डिस्टर्बेंस चल रही है। इफ़ येस तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि एनर्जी ऐसी ही है, और अगर ऐसी नहीं है एनर्जी तो आप pile number 1 जाकर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर एनर्जी आ रही है लड़ाई झगड़े की, गुस्से की, चिड़चिड़ेपन की और मूव ऑन हो जाने की। एकदम घबराइए मत क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, लेकिन ओवरऑल जो एनर्जी के वर्ड्स आ रहे हैं वो कुछ ऐसे ही आ रहे हैं। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ फ्रेंड्स कि आप जो है ना इस पर्सन को बहुत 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 प्यार करते हैं। इस पर्सन की हीलिंग करा रहे हैं, इस कनेक्शन की हीलिंग करा रहे हैं और इस कनेक्शन को इम्प्रूव करने के लिए हर एक मुमकिन कोशिश कर रहे हैं जो आप कर सकते हैं। मैं ये भी स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप में से बहुत सारे लोग सोलमेट जर्नी में हैं एंड बाय हार्ट आपको लगता है कि ये कनेक्शन ना लाइफ लॉन्ग चलना चाहिए, लॉन्ग लास्टिंग चलना चाहिए और आप इस पर्सन को बहुत पैम्पर कर रहे हैं, बहुत केयर कर रहे हैं, इस कनेक्शन को बहुत इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आपके एफर्ट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत प्योर हैं, अनकंडीशनल हैं और आपने इस पर्सन की कमियों पर भी काफ़ी वर्क किया है। वैसी वाइब्रेशन भी आ रही है और अभी भी आप अपने पर्सन को ना good vibes, loving vibration send कर रहे हैं या फिर ऐसे कुछ you know words use कर रहे हैं कि जिनसे आपके पर्सन की तरफ होते हैं ना मैजिकल वर्ड्स, एनर्जी अच्छी जाए, लव वाइब्रेशन सेंड हो, क्योंकि आप चाहते हैं बाय हार्ट इस कनेक्शन में अलाइनमेंट, इस कनेक्शन में ग्रोथ, इस कनेक्शन में कंप्लीशन। तो आप तो यहाँ पर बहुत सीरियस हैं इस कनेक्शन में, लेकिन अगर मैं बात करूँ आपके पर्सन की, तो आपके पर्सन ना ऐसे हैं कि वो आप दोनों के कनेक्शन में ना बड़ा फैसला करने से डर रहे हैं। अब ये बड़ा फैसला हो सकता है मैक्सिमम लोगों के लिए शादी का, एंड वहीं कुछ लोगों के लिए जो कि सेपरेटेड हैं ये फैसला हो सकता है रीयूनियन का, राइट। तो आपके पर्सन ना बिग डिसीज़न लेने से डर रहे हैं और वहीं आपको लग रहा है कि आपने इतने एफर्ट्स इस कनेक्शन में डाले हैं तो आपको इंसाफ मिलना चाहिए। अगर आपके पर्सन की साइड से नहीं मिल रहा तो एटलीस्ट डिवाइन के साइड से तो मिले। बहुत सारे लोग डिवाइन को पे कर रहे होंगे कि प्लीज़ प्रभु आप तो हमारे साथ जस्टिस करो, आप तो हमारी फीलिंग्स को समझो, आप तो इस कनेक्शन की ग्रोथ में हेल्प करो, ठीक है। अगर मैं इस हफ्ते की बात करूँ ना तो शुरू के कुछ दिन, शुरू के दो या तीन दिन आपकी एनर्जी ऐसी रहेगी कि आप ना जस्टिस के लिए हो सकता है आप में से कुछ लोग रोएं भी, परेशान भी हों, मैनिफेस्ट भी करें कई चीज़ें और रात को सो भी ना पाएँ। आपको बार बार ये चिंता सताए कि पता नहीं आपने इतने एफर्ट्स डाले हैं, आपके साथ न्याय होगा भी या नहीं, आपको इंसाफ मिलेगा भी या नहीं। वहीं अगर मैं आपके पर्सन की बात करूँ ना तो आपके पर्सन को भी लग रहा है कि अब आपको इंसाफ मिलना चाहिए, उन्हें शादी को लेकर कमिटमेंट दे देनी चाहिए या फिर उन्हें रीयूनियन के लिए एफर्ट्स लगाने चाहिए। लेकिन स्टिल अगर मिड ऑफ द वीक की मैं बात करूँ तो हो सकता है आप में से कई लोग ना अपने पर्सन से कॉन्टैक्ट जोन में आए, क्योंकि शुरू के कुछ दिन तो हो सकता है आप लोग अपने पर्सन से बात ही ना करें और वो भी आपसे बात ना करें, लेकिन मिड ऑफ द वीक आप लोगों की डिस्कशन तो होगी लेकिन वो हेल्दी नहीं होगी।
या तो आपका गुस्सा उन पर हावी हो जाएगा, मतलब आपका पूरा गुस्सा उन पर ब्लास्ट हो जाएगा, या फिर उनका गुस्सा आप पर ब्लास्ट हो जाएगा। वो आपको ऐसे बोल सकते हैं कि यार क्या है कि तुम्हें तो कमिटमेंट ही चाहिए और मैं अभी दे नहीं सकता या दे नहीं सकती, तुम मेरी लाइफ की प्रॉब्लम्स को नहीं समझ रहे, या मैं कहाँ स्टक हूँ, मैं कितना परेशान हूँ, आप ये नहीं समझ पा रहे। हो सकता है वो इस वे में आपसे बात करें, और अगर वो इस वे में बात नहीं कर सकते हैं, करते हैं इन एनी सेंस, तो हो सकता है कि आप में से कई लोग ना पूरा गुस्सा उन पे निकाल दें कि यार तुम्हें तो शादी करनी ही नहीं है और तुम्हें तो बस बहाने चाहिए, तुम्हें तुम तो बस रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागो और मुझे तुमसे कनेक्शन रखना ही नहीं है। ये वाइब्रेशन आ रही है मिड ऑफ द वीक की। और अगर बात की जाए एंड ऑफ द वीक, तो एंड ऑफ द वीक ना इस कनेक्शन में एक शांति सी दिखाई दे रही है। अब ये शांति, ये कार्ड है मूव ऑन होने का, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कनेक्शन ख़त्म हो रहा है। इस इस कार्ड से ये वाइब्रेशन आ रही है कि मिड ऑफ द वीक के ड्यूरिंग लड़ने झगड़ने के बाद ना आप दोनों ही शांत हो जाओगे। आपके पर्सन को भी लगेगा कि यार अगर अब बात करूँगा या अब बात करूँगी तो ऐसा ना हो कि झगड़ा ना और बढ़ जाए। और आपको भी हो सकता है यही लगे कि यार थोड़े दिन के लिए ना इस कनेक्शन को फ्री छोड़ देते हैं। तो आप अपने पर्सन को फ्री छोड़ोगे, आपके पर्सन आपको फ्री छोड़ेंगे, थोड़ा सा अपनी लाइफ पे फोकस करेंगे। हाँ, सैड वाली एनर्जी है, थोड़ा सा सैड रह सकते हैं, लेकिन स्टिल लेकिन स्टिल ओवरऑल एनर्जी है यहाँ पर कमिटमेंट की, या फिर अगर बहुत सारे लोग सेपरेटेड हैं तो री बिगिनिंग की, और वो है एस ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड से। ठीक है फ्रेंड्स, तो ओवरऑल हफ्ते की एनर्जी, हम बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम ये कैसी एनर्जी बता रहे हो, तो फ्रेंड्स जो कार्ड्स में आ रही है मैं वही बता रही हूँ, शुगर कोट नहीं कर रही हूँ। कुछ नंबर्स यहाँ पे मुझे बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई देते हैं, two eleven twenty nine twenty, five fourteen twenty seven and twenty three, six fifteen twenty four, one nineteen twenty eight and ten. हो सकता है ये नंबर, ये डेट्स आपके लिए, आपके पर्सन के लिए या इस कनेक्शन के लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट हो। कुछ जोडियक साइंस भी मुझे यहाँ दिखाई दे रहे हैं, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Pisces and Cancer energy. हो सकता है ये जोडियक साइंस आपके लिए प्रोमिनेंट हो या फिर आपके पर्सन के लिए। मैं फ्रेंड्स यहाँ पर ना स्ट्रांगली ये ज़रूर फील कर पा रही हूँ कि डिस्टर्बेंस तो इस कनेक्शन में है, और ये डिस्टर्बेंस है कमिटमेंट को लेकर, मैरिज को लेकर, या फिर you know एक बात की जाए रीयूनियन को लेकर, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सेपरेटेड हैं और रीयूनियन को लेकर फिक्र में हैं। और हो सकता है मिड ऑफ द वीक ना आप अपने पर्सन को कॉल करने की कोशिश करो या वो आपको कॉल करने की कोशिश करे, और हो सकता है आप में अगेन लड़ाई हो जाए और अगेन आपको लगे कि इस कनेक्शन से मूव ऑन कर लेना चाहिए, या आपके पर्सन को लगे यार इस कनेक्शन में कुछ नहीं है। लेकिन एंड ऑफ द वीक में ऐसी वाइब्रेशन है कि आप दोनों का गुस्सा ही शांत हो जाएगा। ठीक है, किसी चीज़ को लेकर हफ्ते के शुरुआत में आप लोग डिस्टर्ब हो, मिड ऑफ द वीक आप झगड़ा कर रहे हो, एंड ऑफ द वीक आप दोनों ही साइलेंट हो। आप दोनों को लगेगा यार अभी कुछ नहीं हो सकता, लड़ने झगड़ने का कुछ फ़ायदा नहीं है, तो गो विद द फ्लो और चीज़ों को चीज़ों पर छोड़ दो, जब टाइम होगा तब हो जाएंगी। अब हम क्लैरिफाई कर रहे हैं इन कार्ड्स को थोड़ा और क्लैरिटी के लिए। तो यहाँ पर आया है क्वीन ऑफ कप्स, 110%, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बोला था कि आप तो इस कनेक्शन में अनकंडीशनल लव दे रहे हैं और बहुत कोशिशें भी कर रहे हैं इस कनेक्शन को ग्रोथ तक ले जाने की, कंप्लीशन तक ले जाने की। जजमेंट को क्लैरिफाई कर रहे हैं सेवन ऑफ सोर्ड्स। आप में से कोई एक पर्सन है जो इस कनेक्शन में वो एफर्ट्स नहीं डाल पा रहा है जो उसको डालने चाहिए, और अब ये कनेक्शन उन्हीं एफर्ट्स की डिमांड कर रहा है। फाइव ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई कर रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। देखो फाइव फाइव की एनर्जी है। आप में से बहुत सारे लोगों को ना इन दिनों एंजल नंबर दिख रहे होंगे, triple five triple five, fourteen forty one या फिर ट्वेंटी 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 या double two double two double two. अगर ये है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। अपने पर्सन के लिए प्यारे प्यारे हार्ट सेंड कीजिए, लव वाइब्रेशंस को सेंड कीजिए। सिक्स ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई कर रहा है यहाँ पर क्वीन ऑफ वैंड्स। ओ मैं ये भी देख पा रही हूँ फ्रेंड्स कि एंड ऑफ द वीक ना आप दोनों साइलेंट तो हो जाओगे, आप दोनों का गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा, लेकिन स्टिल एक दूसरे की तरफ अट्रैक्शन बढ़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप दोनों इस कनेक्शन को ख़त्म तो नहीं करना चाहते हो। तो ज़्यादा झगड़े करने की बजाय आप दोनों ही एक ब्रेक ले लोगे और ये सोचोगे कि चीज़ें विद टाइम ग्रो हो जाएंगी, तब तक हमें शांत रहना चाहिए। एंड फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है फाइव ऑफ सोर्ड्स के साथ। तो मैं ये भी देख पा रही हूँ कि एक पर्सन ईगो से ऑपरेट कर रहा है मिड ऑफ द वीक और वहीं दूसरा पर्सन ना उसको मनाने की कोशिश कर रहा है। एक नाराज़ है और दूसरा उसको मना रहा है, एक भाग रहा है और दूसरा उसको फॉलो कर रहा है। एस ऑफ पेंटिकल्स के साथ आया है द एम्परर। 110% इस कनेक्शन को, और बॉटम में है टेन ऑफ पेंटिकल्स। इस कनेक्शन को एक स्ट्रॉन्ग एक्शन की नीड है, फैमिली की परमिशन की नीड है, एक अथॉरिटी की नीड है, और आपके पर्सन ना उस अथॉरिटी से इस कनेक्शन के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं। आप लोग बाय हार्ट चाह रहे हो कि आपके पर्सन ना फुल अथॉरिटी के साथ, पावर के साथ इस कनेक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी संभालें, वो आपके पर्सन नहीं संभाल पा रहे हैं। तो अब आपको भी गुस्सा आ रहा है कि अगर कुछ नहीं करना तो फिर क्या करना है इस कनेक्शन में, वैसी वाइब्रेशन आ रही है। अब मैं चेक कर रही हूँ गाइडेंस आपके लिए क्या है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स, ऑलरेडी आप इस एनर्जी में हो ही, और डिवाइन भी आपको यही कह रही है कि जो आपको ठीक नहीं लगता, जो आपको लगता है कि आपके लिए ठीक नहीं है, उसको एक्सेप्ट किसी भी कॉस्ट पर आपको नहीं करना, ठीक है। तो यही वाइब्रेशन है आपके लिए। और वहीं अगर कुछ लोग बहुत ज़्यादा गुस्से से ऑपरेट कर रहे हैं तो थोड़ा सा शांत रहने की ज़रूरत है आप लोगों को। तो thank you so much for watching friends. If you like don't forget to thumbs up and share this in your group. ज़्यादा क्लैरिटी के लिए फ्रेंड्स आप लोग पर्सनल रीडिंग्स बुक करा सकते हो जो कि पेड हैं, एंड उनकी डिटेल सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Have a good day, take care, bye.